नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। पूर्व की तरह इस वीडियो की भी शुरुआत करते हैं कल पूछे गए प्रश्न से। कल जो प्रश्न पूछा गया था वह प्रश्न है कि राज्य के औपचारिक प्रकृति में निम्न में से किसकी भूमिका महत्वपूर्ण है। चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए कर्मचारी भविष्य निधि, ऑप्शन बी कर्मचारी राज्य बीमा, ऑप्शन सी ए और बी, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए, रोजगार की औपचारिक प्रकृति का अर्थ है कि जो लोग काम करते हैं, मतलब कार्यरत लोग, तो कार्यरत लोगों का नाम सरकार की सूची में शामिल हो और कार्यरत लोगों के पास सामाजिक सुरक्षा भी उपलब्ध हो। अगर हम बात करें कर्मचारी भविष्य निधि की या ईपीएफ की, और बात करें कर्मचारी राज्य बीमा या ईएसआई की, तो ये दोनों कर्मचारियों को सामाजिक सुरक्षा उपलब्ध कराते हैं। वहीं इन दोनों में योगदान करने वाले कर्मचारियों के नाम ईपीएफओ और ईएसआईसी इन दोनों संस्थानों के पास मौजूद रहते हैं। तो इसीलिए इसका जवाब क्या होगा? इसका जवाब होगा ऑप्शन सी ए और बी। अब हम बढ़ते हैं अपने पहले संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है इंपावर the ECI, मतलब इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। इस संपादकीय को लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय विभिन्न संवैधानिक निकायों की शक्तियां, कार्य और उत्तरदायित्व के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। पहली बात तो यह है कि इस संपादकीय का आधार क्या है। तो इसका आधार है सर्वोच्च न्यायालय द्वारा कांग्रेस के नेता कमलनाथ को राहत प्रदान करना। तो आखिर कमलनाथ को कैसे राहत मिली है सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के द्वारा, जरा इस पे देखिए। हुआ यूं कि मध्य प्रदेश में जो उपचुनाव का आयोजन हो रहा था, तो इस उपचुनाव की प्रक्रिया के दौरान कांग्रेस नेता कमलनाथ के द्वारा चुनावी रैलियों में कुछ ऐसी भाषाओं या शब्दों का प्रयोग किया गया जो संवैधानिक मर्यादा के विपरीत थीं। तो संवैधानिक मर्यादा के विपरीत बयान देने के कारण चुनाव आयोग ने क्या किया कि कमलनाथ के स्टार प्रचारक का जो दर्जा था उसको समाप्त कर दिया। चुनाव आयोग का यह कहना था कि कमलनाथ ने आचार संहिता का उल्लंघन किया है। अब यहाँ सवाल यह है कि आखिर यह स्टार प्रचारक है क्या? तो प्रत्येक दल में कुछ ऐसे नेता या राजनेता होते हैं जिन्हें लोग सुनना पसंद करते। तो चुनावी मौसम के दौरान हर एक दल अपने इस नेता या राजनेता को चुनावी मैदान में भेजता है ताकि आगामी चुनाव में ज्यादा से ज्यादा उनकी पार्टी मत प्राप्त कर सके।
तो चुनाव आयोग के अनुसार मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय दल चुनाव प्रचार के लिए 40 तक नेताओं की सूची देते हैं, जिन्हें स्टार प्रचारक की संज्ञा दी जाती है। और यह सूची कब देनी होती है? तो सूची इस प्रकार से देनी होती है कि चुनाव के कई चरण होते हैं, तो हर एक चरण की प्रक्रिया के प्रारंभ होने की तिथि के सात दिनों के भीतर स्टार प्रचारकों की सूची चुनाव आयोग को सौंपी जाती है। और यहां यह बात अत्यंत ही महत्वपूर्ण है कि जो स्टार प्रचारक होते हैं, तो जब वो अपनी पार्टी का चुनाव प्रचार करते हैं और इस प्रचार के दौरान जो भी खर्चे होते हैं उस खर्च का वहन पार्टी फंड के द्वारा किया जाता है। तो अब यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयोग से एक प्रश्न किया है। प्रश्न यह किया है कि चुनाव आयोग के द्वारा या जो स्टार प्रचारक का जो दर्जा समाप्त किया गया था कमलनाथ का, तो आखिर किस अधिकार के अंतर्गत चुनाव आयोग ने यह कार्य किया है? सुप्रीम कोर्ट का यह प्रश्न चुनाव आयोग से जो किया गया वह कहीं ना कहीं चुनाव आयोग के क्षेत्राधिकार को भी एक चुनौती है। देखिए, इससे पूर्व चुनाव आयोग ने दिल्ली चुनाव के दौरान बीजेपी के दो नेताओं के स्टार प्रचारक के दर्जे को समाप्त किया था। अब देखिए क्या हुआ कि ये जो दोनों घटनाएं घटी, मतलब एक कि चुनाव आयोग के द्वारा बीजेपी के दो नेताओं के स्टार प्रचारक के दर्जा को समाप्त करना और दूसरा कमलनाथ के स्टार प्रचारक के दर्जे को समाप्त करना। तो अब ये जो घटना है, इस घटना पर दो पक्ष हैं, क्या वो देखिए। तो कुछ लोगों का यह कहना है कि कमलनाथ की तुलना बीजेपी नेताओं से नहीं की जा सकती, मतलब ये कि कमलनाथ ने जो बयान दिया है तो उससे लोकतंत्र को कोई खास खतरा नहीं है। लेकिन यहां पर यह है कि आखिर यह तय कौन करेगा कि किसके बयान जो हैं उसमें कितनी अपराध की प्रकृति है, क्योंकि यह कहना बड़ा कठिन है कि सामाजिक स्थिरता के लिए कौन ज्यादा घातक है, स्त्री जाति द्वेष संबंधी जो बयान है वो या सांप्रदायिकता को बढ़ाने वाले बयान। अब यहां पर यह है कि यह चुनाव आयोग का काम है या यह चुनाव आयोग की शक्ति है कि चुनाव से संबंधित जो नियम है, जो मर्यादाएं हैं, उनका अगर उल्लंघन किया जा रहा है तो किस दल और किस नेता पर वह कार्रवाई करे। आगे हमें यह पता है कि भारतीय संविधान में भाग 15 में अनुच्छेद 324 से 329 तक चुनाव आयोग को शक्तियां दी गई है और चुनाव आयोग इन शक्तियों का प्रयोग करते हुए चुनाव प्रक्रिया को संपन्न कराता है और इसी शक्ति का प्रयोग करते हुए राजनीतिक दल और विभिन्न नेताओं के विरुद्ध कार्रवाई भी करता है। परंतु यह भी देखा गया है कि व्यवहारिक स्तर पर चुनाव आयोग के द्वारा अगर कार्रवाई की समीक्षा की जाए तो उसमें कमी है। अब इसका सबसे बड़ा उदाहरण है 2019 का लोकसभा चुनाव। वह कैसे? वह इस तरीके से कि जब सत्ताधारी पक्ष के द्वारा कई जगह आचार संहिता का उल्लंघन किया गया, लोगों ने शिकायत भी दर्ज की, परंतु चुनाव आयोग ने तुरंत कोई कदम नहीं उठाया। और चुनाव आयोग ने कदम तब उठाया जब ना केवल चुनाव आयोग बल्कि संपूर्ण चुनावी प्रक्रिया पर प्रश्न चिन्ह लगने लगे। तो अब इन सबके बीच यहां पर यह बात महत्वपूर्ण है कि यह जो समस्या है, इस समस्या का समाधान क्या हो। तो संपादकीय में यह बात कही गई है कि यह जो समस्या है, इस समस्या का समाधान संसद के द्वारा किया जा सकता है। वह कैसे? वह इस तरीके से कि विधायी रूप से चुनाव आयोग को शक्तियां दी जाए और विधायी रूप से चुनाव आयोग की एक स्पष्ट और व्यापक शक्ति को पुनर्परिभाषित किया जाए, क्योंकि चुनाव आयोग पर यह पक्षपात भी लगता रहता है कि चुनाव आयुक्त, चाहे वो मुख्य चुनाव आयुक्त हो या अन्य चुनाव आयुक्त हो, वह या जो सत्ताधारी पार्टी है उसके अनुसार कार्य करती है। तो यहां पर यह भी होना चाहिए कि मुख्य चुनाव आयुक्त समेत अन्य चुनाव आयुक्त की जो चयन की प्रक्रिया है उसमें भी पारदर्शिता हो। अब वर्तमान समय में चुनाव आयोग के काम बढ़ गए, क्यों? इसलिए क्योंकि संचार क्रांति की बाढ़ सी आ गई है और संचार क्रांति के बाढ़ के कारण चुनाव आयोग विभिन्न दलों और नेताओं पर नजर नहीं रख पाती है और उस पर नजर रखना चुनाव आयोग के समक्ष एक बहुत बड़ी चुनौती है, क्योंकि अलग-अलग प्लेटफॉर्म से ये विभिन्न राजनीतिक दल और विभिन्न नेता विभिन्न प्रकार के बयान देते हैं। तो इस समय जबकि चुनाव आयोग को और मजबूत किए जाने की आवश्यकता है, उसके क्षेत्राधिकार को सीमित करना कहीं से भी बुद्धिमत्तापूर्ण कार्य नहीं है। इस प्रकार इस संपादकीय में चुनाव आयोग द्वारा कमलनाथ के स्टार प्रचारक दर्जा को समाप्त करने पर सुप्रीम कोर्ट द्वारा रोक संबंधी निर्णय पर चर्चा की गई। बढ़ते हैं अपने अगले संपादकीय की ओर। ये रहा अगला संपादकीय जिसका शीर्षक है नॉट ए फाइन सॉल्यूशन, और इस संपादकीय को लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय सांविधिक, विनियामक और विभिन्न अर्ध न्यायिक निकाय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। देखते हैं इस संपादकीय को भी विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार क्या है? इसका आधार है वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग, जिसकी स्थापना हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा अध्यादेश के माध्यम से की गई है। लेकिन उससे पहले जरा हम यह देखते हैं कि environmental pollution prevention and control authority या ईपीसीए आखिर है क्या। तो हमें यह पता है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ईपीसीए का गठन किया गया है। हमें यह भी पता है कि पर्यावरण मंत्रालय ने उन्नीस सौ अंठानवे में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के अंतर्गत इसको अधिसूचित किया है। लेकिन जब बात शक्तियों की आती है तो इसकी शक्तियां अत्यंत ही सीमित थी। वह कैसे? वह इस प्रकार से कि अगर उदाहरण के रूप में पंजाब और हरियाणा सरकार को दिए गए आदेश, जो आदेश दिया गया ईपीसीए के द्वारा, अगर उसकी समीक्षा की जाए तो हम यह देखते हैं कि ईपीसीए की शक्तियां अत्यंत ही सीमित है। जैसे देखिए एक उदाहरण, ईपीसीए ने एक बार पंजाब सरकार को यह आदेश दिया कि किसान जो स्टबल बर्निंग करते हैं तो वह स्टबल बर्निंग ना करें, इसके लिए उनको क्षतिपूर्ति की जाए। पंजाब सरकार ने ईपीसीए के इस आदेश का उल्लंघन किया और यह बात कही कि स्टबल बर्निंग किसान ना करें, इसके लिए जो क्षतिपूर्ति की बात ईपीसीए पंजाब सरकार से कर रही है, तो यह क्षतिपूर्ति की व्यवस्था पंजाब सरकार नहीं कर पाएगी, बल्कि यह व्यवस्था कौन करेगी? यह व्यवस्था करे केंद्र सरकार। ईपीसीए के इसी सीमित शक्ति को देखते हुए केंद्र सरकार ने इसके स्थान पर वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग का गठन किया है, जिसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एवं उसके आसपास वायु गुणवत्ता के स्तर को बेहतर बनाना और निम्न प्रदूषण स्तर को बनाए रखना। इसमें देखिए कि दिल्ली के आसपास तो कुल मिलाकर पांच राज्यों में जो मौजूद प्रदूषण बोर्ड है उसका स्थान ले लिया जाएगा किसके द्वारा? वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग के द्वारा। आखिर ये पांच राज्य कौन-कौन से हैं? तो पांच राज्य हैं दिल्ली, यूपी, राजस्थान, पंजाब और हरियाणा। वहीं पांच राज्यों के सचिव और पर्यावरण मंत्रालय के सचिव इस आयोग के तो सदस्य होंगे ही, उसके साथ ही साथ वायु गुणवत्ता विशेषज्ञ और वायु प्रदूषण विशेषज्ञ भी इस आयोग के सदस्य होंगे। रही बात इसकी शक्तियों की, तो इस आयोग को जुर्माना और सजा इन दोनों को देने की शक्ति प्राप्त है। अब यहां पर सवाल यह है कि वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग को जो शक्तियां दी गई है, तो क्या इन शक्तियों के बल पर यह ईपीसीए से ज्यादा प्रभावी होगी? क्योंकि देखिए ईपीसीए की असफलता का कारण क्या बताया जा रहा है? उसकी असफलता का कारण यह बताया जा रहा है कि ईपीसीए राज्यों के मध्य समन्वय स्थापित करने में असफल रही है। अब जरा एग्जाम्पल लीजिए एक, कि अगर हम बात करें स्टबल बर्निंग की, तो इससे संबंधित दो प्रमुख राज्य हैं पंजाब और हरियाणा। और स्टबल बर्निंग का आखिर कारण क्या है? देखिए दो महत्वपूर्ण कारण है। एक, निःशुल्क पानी एवं बिजली की उपलब्धता किसानों को होना, और दूसरा न्यूनतम समर्थन मूल्य। आखिर ये दो कारण कैसे महत्वपूर्ण है स्टबल बर्निंग के लिए? तो जरा देखिए, किसानों की निःशुल्क पानी एवं बिजली की यह व्यवस्था वर्षा पर उनकी निर्भरता को कम करती है, जिसके कारण बुआई की जो अवधि है वह आगे बढ़ गई है। अब बुआई की अवधि के आगे जाने के कारण दो फसलों के बीच की अवधि कम हो गई है। वह कैसे? वह इस तरीके से कि एक फसल के उपज की प्रक्रिया की समाप्ति एवं दूसरी उपज की प्रक्रिया के प्रारंभ होने के बीच का जो यह समय है वह क्या हो गया? कम हो गया है। तो अब इसका मतलब यहां पर यह है कि जब एक मतलब प्रारंभिक जो उपज है उस उपज की प्रक्रिया की जो समाप्ति हुई है, तो जो जमीन पर या भूमि पर जो पराली खड़ी है, तो जब तक यह पराली समाप्त नहीं होगा तब तक दूसरी उपज की प्रक्रिया प्रारंभ नहीं होगी। अब यहां पर यह है कि इस पराली को कैसे समाप्त किया जाए।
तो अगर वैज्ञानिक तरीके से समाप्त किया जाए तो ठीक है, पराली समाप्त हो जाएगी, लेकिन इसकी प्रक्रिया बहुत ही महंगी है। जबकि दूसरा तरीका बड़ा आसान है, वह क्या कि जो खेतों में खड़ी पराली है इसमें क्या कर दिया जाए, इसमें आग लगा दी जाए। तो अब यहां पर यह है कि किसान कौन सा रास्ता चुनते हैं, तो फिर वो दूसरे रास्ते को चुनते हैं जो महंगी नहीं है। अब बात करते हैं न्यूनतम समर्थन मूल्य की। तो हमें यह पता है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य का लाभ ज्यादातर उन किसानों को होता है जो गेहूं और चावल का उत्पादन करते हैं। तो मतलब यहां पर यह है कि गेहूं और चावल पर किसानों की यह जो निर्भरता है, तो उसके कारण खेतों में जो खड़ी पराली रहती है उसमें ज्यादातर भूमिका किन फसलों की होती है, गेहूं और चावल की। अब देखिए, जो खेतों में खड़ी पराली है अगर उसकी समाप्ति की बात हम करें तो उसके लिए एक उपयुक्त मशीन है। वह मशीन कौन सी है? Happy seeder machine. अब अगर इस मशीन को किसान को उपलब्ध करवाया जाए सब्सिडाइज रूप में, तो इसका मतलब यहां पर यह है कि राज्यों पर अतिरिक्त राजस्व का भार पड़ेगा और राजस्व की कमी है किनके पास, राज्यों के पास। तो मतलब यहां पर यह है कि राज्य हैप्पी सीडर मशीन को सब्सिडाइज रूप में किसानों को उपलब्ध कराने में वर्तमान में रुचि नहीं ले रहे हैं। तो अब यहां पर यह प्रश्न है कि जिन स्थितियों की हमने चर्चा की, आखिर उन स्थितियों पर यह जो नया आयोग है वह कैसे कार्य करेगा? क्यों? क्योंकि ये दोनों, चाहे निःशुल्क पानी और बिजली की उपलब्धता की बात हो या न्यूनतम समर्थन मूल्य की बात हो, तो यह नए आयोग के क्षेत्राधिकार से बाहर है। अब देखिए, हमें यह पता है कि अगर कोई व्यक्ति या संस्थान या जो नया आयोग है उसके आदेश का अगर उल्लंघन करता है, तो फिर आयोग को यह शक्ति है कि वह उस व्यक्ति या संस्था के विरुद्ध सजा या जुर्माना की घोषणा करे। अब यहां पर यह है कि अगर यह प्रावधान है, ठीक है, और मान लें कि किसान इसका उल्लंघन करते हैं, लेकिन अगर एक किसान हो, दो किसान हो तो कोई बात नहीं, अगर ज्यादा से ज्यादा किसान इस प्रकार के आदेशों का उल्लंघन करते हैं तो क्या सबको सजा और जुर्माना दी जाएगी? यह संभव नहीं है। और यही कारण है कि जब सर्वोच्च न्यायालय ने सतलज नहर जल बंटवारे से संबंधित निर्णय दिया था और पंजाब सरकार को यह कहा था कि हरियाणा के साथ सतलज नहर जल का बंटवारा करे, तो पंजाब सरकार ने इन्हीं कारणों से, मतलब यह कि ज्यादातर किसानों के द्वारा उसका विरोध किया जा रहा था, तो फिर सुप्रीम कोर्ट के इस निर्णय को मानने से मना कर दिया था। अब देखिए, बात यहां पर यह है कि सरकार जुर्माना लगाकर जो समाधान खोज रही है, तो सरकार को यह समझने की आवश्यकता है कि अगर सही समाधान खोजा जाए तो जुर्माना लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। वह कैसे, वो जरा देखिए। अब यहां पर है कि दिल्ली में वायु की गुणवत्ता में सुधार के लिए दिल्ली सरकार ने क्या किया कि डीजल जेनसेट की जो अनुमति दी थी उस अनुमति को समाप्त कर दिया।
लेकिन क्या उसके लिए पहले यह नहीं करना था कि राजधानी में 24 घंटे और सातों दिन विद्युत की उपलब्धता को बनाए रखा जाए? उसके अलावा क्या यह व्यवस्था नहीं करनी थी कि शहर के आसपास जो थर्मल प्लांट है उनको बंद कर दिया जाए? वही आगे देखिए कि दिल्ली की हवा स्वच्छ रहे, इसके लिए विद्युत वाहन जो है वो ज्यादा से ज्यादा चले, लेकिन इसके लिए भी पूर्व शर्त है। वह क्या है? वह यह है कि जो विद्युत वाहन है उस पर लेवी निम्न रूप में लगाया जाए। इससे क्या होगा? इससे विद्युत वाहन का बाजार मूल्य क्या होगा, वह कम होगा और जो चार्जिंग पॉइंट है वह ज्यादा से ज्यादा स्थानों पर लगे। तो कुल मिलाकर यहां पर बात यह है कि वायु गुणवत्ता स्तर में बेहतरी हो, इसके लिए केवल नए आयोग की स्थापना ही कारगर नहीं हो सकता है, बल्कि उसके समानांतर सरकार को अन्य क्षेत्रों पर भी कार्य करने की आवश्यकता है। इस प्रकार दूसरे संपादकीय के माध्यम से हमने यह देखा कि एनसीआर एवं उसके आसपास वायु गुणवत्ता बेहतरी के लिए जिस आयोग का गठन किया गया है उसके भूमिका को प्रभावी बनाने के लिए यह आवश्यक है कि सरकार अन्य क्षेत्रों में भी कार्य करे। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे और अंतिम संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है अनसिविल प्रपोजल। और इस संपादकीय को लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय विभिन्न संवैधानिक निकायों की शक्तियां, कार्य और उत्तरदायित्व के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को भी विस्तार के साथ। तो सबसे पहली बात तो यहां पर यह कि इस संपादकीय का आखिर आधार क्या है। इसका आधार है अंतर धार्मिक विवाह, मतलब ये कि दो अलग-अलग धर्मों को मानने वाले व्यक्तियों के मध्य विवाह। तो अब यहां पर यह है कि आखिर यह आधार क्यों है, तो इसे लेकर दो मामले हैं। क्या? पहला मामला है इलाहाबाद हाई कोर्ट की वह टिप्पणी जिसमें इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यह बात कही है कि अगर धर्मांतरण केवल विवाह के उद्देश्य के लिए किया जा रहा है तो फिर यह गलत है। और वहीं दूसरा मामला है फरीदाबाद में 20 वर्ष की एक महिला की हत्या, और यह जो हत्या की गई है उसमें यह बात कही जा रही है कि इसमें जो व्यक्ति शामिल था वह किसी अन्य धर्म से संबंधित है और यह जो हत्या की गई है तो यह हत्या धर्मांतरण से संबंधित है। अब है कि इन दोनों मामलों को लेकर कुछ राजनीतिक बयान आए हैं और उन राजनीतिक बयानों का अर्थ यह है कि अंतरधार्मिक विवाह को रोकने के लिए एक कानून बनाया जाए। अब यह जो अंतरधार्मिक विवाह है उसको एक नाम दिया जाता है जिसे कहते हैं लव जिहाद।
लव जिहाद क्या है? तो इसके अंतर्गत हिंदू महिला सम्मान को एक खतरे के रूप में दिखाया जाता है। मतलब यह है कि जो लव जिहाद है, उस लव जिहाद से हिंदू महिला का जो सम्मान है उसको खंडित किया जाता है, जिसमें मुस्लिम युवक लोभ और प्रलोभन के द्वारा हिंदू लड़कियों से विवाह करते हैं और बाद में इन हिंदू लड़कियों का धर्म परिवर्तित करा दिया जाता है। वहीं यह भी सच है कि लव जिहाद जैसे शब्द विधि के अंतर्गत परिभाषित नहीं है और खुद केंद्र सरकार ने भी इस बात को स्वीकार किया है। संसद में एक प्रश्न का जवाब देते हुए केंद्र सरकार का यह कहना था कि लव जिहाद को विधि के अंतर्गत परिभाषित नहीं किया गया है और ना ही लव जिहाद से संबंधित कोई भी मामला दर्ज हुआ है। और केंद्र सरकार ने यह भी आश्वस्त किया कि अनुच्छेद 25 के अंतर्गत लोगों को जो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है, लोग अपने इस धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार का उपभोग करें। वहीं अगर यह कानूनी व्यवस्था की जाती है कि विवाह से पूर्व माता-पिता की अनिवार्य अनुमति हो, तो फिर यह कानूनी प्रावधान असंवैधानिक होगा। असंवैधानिक क्यों होगा, उसका जरा यह कारण देखिए। कारण यह है कि भारत में विवाह से संबंधित अलग-अलग कानून है और यह अलग-अलग कानून धार्मिक परंपरा पर आधारित है। और भारत में जो विवाह का कानून अलग-अलग मौजूद है, वह कहीं ना कहीं भारत के धर्मनिरपेक्ष स्वरूप की पुष्टि करता है। इतना ही नहीं, भारत में विशेष विवाह अधिनियम भी है, जिसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है भारत में रहने वाले या भारत से बाहर रहने वाले भारतीय धर्म या विश्वास को बिना आधार बनाए विवाह कर सकते हैं। मतलब ये कि विशेष विवाह अधिनियम के अंतर्गत विवाह की एक ऐसी प्रक्रिया का वर्णन किया गया है जिसमें दो अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग बिना धर्म या विश्वास को आधार बनाए विवाह कर सकते हैं। अब विधि निर्माण की बात करना मतलब ये कि अंतरधार्मिक विवाह के लिए कोई एक अलग से कानून बने या अंतरधार्मिक विवाह को रोकने के लिए सरकार के द्वारा विधि का निर्माण किया जाए, तो यह जो बयान दिया गया है यह समाज में मौजूद एक पुरुषवादी मानसिकता का परिचायक है, क्योंकि कोर्ट इस दिशा में पहले ही कार्य कर रही है। जैसे 2014 ईस्वी में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक टिप्पणी की थी। टिप्पणी क्या थी वह देखिए कि अगर धर्मांतरण किया जाता है तो उस प्रकार का प्रत्येक धर्मांतरण अस्वीकार्य है, मतलब उसे स्वीकार नहीं किया जा सकता, जिसमें एक व्यक्ति जिसने नए धर्म को स्वीकार किया है उस व्यक्ति में उस धर्म के सिद्धांतों के प्रति ना तो श्रद्धा है और ना ही विश्वास है। इन सब के बीच समाधान के रूप में इस उपाय की बात की जा सकती है कि अंतरधार्मिक विवाह में दोनों पक्ष अपने अपने धार्मिक विश्वासों को अलग रख विशेष विवाह अधिनियम की प्रक्रिया को अपनाएं।
ताकि समाज को भी यह संदेश जाए कि विवाह में व्यक्ति को प्रमुखता दी गई है, ना कि धर्म को। चलिए बढ़ते हैं आज के प्रश्न की ओर। ये रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वयस्क मताधिकार का प्रावधान है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए अनुच्छेद 325, ऑप्शन बी अनुच्छेद 326, ऑप्शन सी अनुच्छेद 327, ऑप्शन डी अनुच्छेद 328। कमेंट सेक्शन में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। ये रहा दूसरा प्रश्न। प्रश्न है कि क्या आपको लगता है कि केवल संस्थानों के परिवर्तन से पर्यावरण प्रदूषण स्तर में कमी की जा सकती है? इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.